अब क्वेश्चन नंबर 23 हम कर रहे हैं geometrical optics chapter 18 Concepts of Physics volume 1। A small object is placed at the center of the bottom of a cylindrical vessel of radius 3 centimeter and height 4 centimeter filled completely with water. तो ये दिखाया हुआ है वो सिलेंड्रिकल वेसल जिसके बेस का रेडियस है 3 सेंटीमीटर और उसकी हाइट है 4 सेंटीमीटर और इसमें पानी भरा हुआ है। पानी का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 4/3, तो इसमें वाटर फिल किया हुआ है। आगे बोल रहे हैं consider the ray leaving vessel through a corner. Suppose this ray and the ray along the axis of the vessel are used to trace the image. तो इसको आपने यदि ध्यान से पढ़ा होगा तो अब यहाँ पर वो हम रियल डेप्थ अपेरेंट डेप्थ वाला फॉर्मूला नहीं लगा पाएंगे। कौन सा? Mu two by mu one is equal to V by U, या फिर apparent depth is equal to H upon mu, वो फॉर्मूला यूज नहीं होगा क्योंकि यहाँ वो रेज पैराक्सियल नहीं है। क्वेश्चन में बोला हुआ है कि हमको कौन सी रेज यूज करनी है, एक तो वो जो एक्सिस के अलोंग जा रही है और दूसरी जो कॉर्नर को टच करती हुई निकलती है। तब हमको फिर पता क्या करना है, apparent depth of the image and the ratio of real depth to apparent depth under the assumptions taken. Refractive index of water is 1.33। इसका रे डायग्राम बनाएंगे तो ये है ऑब्जेक्ट जो बेस के सेंटर पर रखी हुई है और एक रे ये लेनी है हमको, ऐसा बोला हुआ है क्वेश्चन में, consider the ray leaving the vessel through a corner. तो एक रे ये लेनी है और दूसरी रे लेनी है हमको कौन सी, अलोंग the axis, मतलब ये दोनों हो जाएंगी इंसिडेंट रेज। फिर इसका करवाएंगे हम रिफ्रैक्शन। अब यहाँ यदि रिफ्रैक्शन करवाएंगे तो क्या होगा, ये होगा नॉर्मल और ये रे कैसे जा रही है, फ्रॉम वाटर इनटू एयर, तो क्या होगा इसका, it will bend away from the normal और ये एंगल बन जाएगा एंगल ऑफ इंसिडेंस और ये होगा एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। ये आई और ये आर, और दूसरी जो रे जा रही है एक्सिस के अलोंग उसका रिफ्रैक्शन होगा नहीं, वो अनडिविएटेड स्ट्रेट चली जाएगी। तो ये दोनों हो गई इंसिडेंट रेज और ये दोनों हो गई रिफ्रैक्टेड रेज। इधर कहीं ये मीट नहीं होंगी, बैकवर्ड एक्सटेंड करें तो यहाँ पर इमेज फॉर्म हो जाएगा। तो ये तो हो गया इसका रे डायग्राम। अब हमको अपेरेंट डेप्थ फाइंड करनी है, पर वो फॉर्मूला नहीं लगाएंगे, फिर से मैं बोल रहा हूँ आपसे, mu two by mu one is equal to V by U नहीं लगाएंगे, आंसर गलत आएगा आपका। हमको इन दोनों रेज को कंसिडर करके और फिर ये रियल डेप्थ होगी ओ डैश ओ, हमको ये पता करना है ओ डैश आई कितना है, अपेरेंट डेप्थ हमको पता करना है। तो हम स्नेल्स लॉ यूज करेंगे क्योंकि वो जो रिजल्ट आया हुआ है, जो स्टैंडर्ड रिजल्ट है apparent depth is equal to real depth upon mu, वो भी आया तो स्नेल लॉ से ही है। तो अब हम लगाएंगे स्नेल्स लॉ।
तो स्नेल्स लॉ लगाते हैं हम इस कॉर्नर वाली रे के लिए। तो क्या होता है Snell's law? Mu sine theta is equal to constant, ये लगाना है हमको। अब म्यू मतलब कौन? जिस मीडियम में लाइट रे है, जिसमें एंगल ऑफ इंसिडेंस बन रहा है, वो म्यू कितना है? वो फोर बाय थ्री इंटू उसमें बनने वाले एंगल का साइन, मतलब sine i is equal to ray जिसमें जा रही है, किसमें जा रही है? एयर में, मतलब वन, और उसमें फॉर्म होने वाले एंगल का साइन मतलब साइन आर। तो ये एक इक्वेशन हमको मिल गया स्नेल लॉ से। अब ज्योमेट्रिकली साइन आई और साइन आर हम फाइंड आउट करेंगे। उसके पहले यहाँ देखें, ये यदि आर है तो ये भी आर होगा ना, करस्पॉन्डिंग एंगल्स, ये आर है तो ये भी आर होगा। तो इस ट्रायंगल से हम निकाल लेंगे <clears throat> साइन आर का वैल्यू, और साइन आई यदि चाहिए तो उसको इस ट्रायंगल से फाइंड आउट कर सकते हैं। तो कौन से ट्रायंगल में आए पहले इसकी नेमिंग कर देते हैं। ओ ओ डैश आई, इसको ए बोल देते हैं। तो पहले हम बात करते हैं इस ट्रायंगल की, ट्रायंगल ए ओ बी में, ए ओ बी में हो गया है वैसे तो वो सॉल्व कर ही लेंगे आप, फिर भी ए ओ बी में साइन आई कितना होगा? साइन आई, साइन थीटा क्या होता है? परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो ये तीन है, ये चार है, ये नाइन्टी डिग्री है, तो ये पाँच होगा, तो थ्री बाय फाइव ये आ गया साइन आई का वैल्यू इस ट्रायंगल में, ट्रायंगल ए ओ बी में। और फिर इस वाले ट्रायंगल से हम साइन आर फाइंड करेंगे। इस आर के करस्पॉन्डिंग ये तो हो जाएगा, क्या है ये? परपेंडिकुलर, और ये हाइपोटेन्यूज पर हम इसको वाई सपोज कर लेते हैं। जो अपेरेंट डेप्थ है जो हमको निकालना है उसको वाई यदि सपोज कर लें तो इसका हाइपोटेन्यूज कितना हो जाएगा? वो हो जाएगा अंडर रूट, ये कितना है, ये तो थ्री है ही, ये हो जाएगा root three square plus y square. और इससे साइन आर निकाल लिया हमने, किस ट्रायंगल से? Triangle I O dash A से, in triangle I O dash A, इससे साइन आर फाइंड कर लिया हमने। तो sine r is equal to कितना हो जाएगा? साइन आर बराबर perpendicular three upon hypotenuse under root three square plus y square. और भूले नहीं कि हमको वाई ही फाइंड करना है, क्योंकि इमेज फॉर्मेशन से अभी हमने ये देखा कि यहाँ ऑब्जेक्ट हो तो दिखाई यहाँ पड़ेगी। तो ये होगी रियल डेप्थ और ये होगी अपेरेंट डेप्थ। इन दोनों को हमको यहाँ पर यूज़ करके इसको आगे सॉल्व करना पड़ेगा। तो बस वैल्यू सब्सटीट्यूट करना है अब हमको बस। तो आगे बढ़ें, फोर बाय थ्री साइन आई का वैल्यू कितना आया है? थ्री बाय फाइव, और इधर साइन आर आया है three upon under root three square plus y square. अब आगे वैसे आपको करना चाहिए सॉल्व, और वैसे भी आप इस सीरीज़ में कहानियाँ मत सुनना, कॉपी पेन लेकर साथ में सॉल्व करना, और एक बार एच सी वी पूरी सॉल्व हो जाए उसके बाद कोई भी गाइड लेकर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की उसको सॉल्व करना। आप NEET का एग्ज़ाम दे रहे हो या JEE दे रहे हो या बोर्ड एग्ज़ाम, कुछ भी दे रहे हो, HC Verma सॉल्व करना, ये आपके लिए बहुत फ़ायदे का रहेगा। तो बस अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया फिफ्टीन बाय फोर और अब इसकी कर दी स्क्वेयरिंग, तो ये हुआ three square plus y square बराबर दो सौ पच्चीस अपॉन सोलह, और वाई स्क्वायर हो जाएगा two two five by sixteen minus nine, ये होगा। और दो सौ पच्चीस और सोलह इंटू नौ एक सौ चवालीस होते हैं, और एक सौ चवालीस हुआ two twenty five minus one four four upon sixteen, और दो सौ पच्चीस में से एक सौ चवालीस जाते हैं तो कितना बचेगा, ये बचेगा इक्यासी, eighty one, eighty one by sixteen, तो वाई स्क्वायर हो गया एटी वन बाय सिक्सटीन, तो वाई आ गया आपके पास में नाइन बाय फोर। तो ये एक आंसर तो हो गया। जो अपैरेंट डेप्थ है वो कितनी हो गई, नाइन बाय फोर के बराबर, ये नाइन बाय फोर क्या सेंटीमीटर। दूसरा क्या फाइंड करना है आपको, इसी क्वेश्चन में आपसे बोला था ratio of real depth to the apparent depth, ये इसका पार्ट टू। रियल डेप्थ कितनी है, रियल डेप्थ तो इसका मालूम ही आपको फोर होगा, रियल डेप्थ फोर होगी और अपैरेंट डेप्थ अभी हमने पता की है, तो दोनों ही आपको पता है, बस इसका रेशो फाइंड आउट कर लेना है। रियल डेप्थ कितनी, फोर सेंटीमीटर, और अपैरेंट डेप्थ ये आई है नाइन बाय फोर, यानी रेशो आ गया ये सिक्सटीन इज टू नाइन। तो ये सेकंड पार्ट का आंसर हो गया। आसान सा सवाल है, बस गलती कहाँ पर होगी, गलती होगी जब आप स्टैंडर्ड जो रिजल्ट है रियल डेप्थ अपैरेंट डेप्थ का वो यदि आप लगा देंगे तो फिर गड़बड़ होने वाली है। तो ये इस क्वेश्चन के आंसर्स हो गए।